नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top, मैं हूं आदेशपुरी। बीपीएससी शिक्षक बहाली में प्राइमरी शिक्षक बनने के लिए B.ED कैंडिडेट्स, आपको बता दें कि उनके उनका जो स्थिति है वो असमंजस वाली बनी हुई है। तब से बनी हुई है जब से 11 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट के द्वारा फैसला दिया गया कि प्राथमिक विद्यालय में शिक्षक बनने के लिए डीएलएड योग्यता ही योग्य है। आपको बता दें कि उसके बाद से ही छात्रों में असमंजस की स्थिति हुई, क्योंकि बिहार में लगभग प्राइमरी शिक्षक अस्सी हजार पदों पर भर्ती के लिए 24 अगस्त से परीक्षा शुरू होने वाली थी। आपको बताएं कि सभी को ये आशा थी कि सरकार के द्वारा, शिक्षा विभाग के द्वारा कोई एडवाइजरी या स्पष्टीकरण जारी किया जाएगा इसको लेकर, या फिर मनाही हो जाएगी। लेकिन बताएं आपको कि शिक्षा विभाग ने अभी तक एक भी नोटिस इससे संबंधित जारी नहीं किया। वही बीपीएससी बताएं, बीपीएससी के द्वारा यह कहा गया कि आप परीक्षा में शामिल हो, परीक्षा देने का आपका अधिकार है, लेकिन रिजल्ट के समय में हम जो उस समय की स्थितियां रहेंगी उसका अवलोकन करेंगे और उसके बाद ही कुछ फैसला ले पाएंगे इस पर, और हमें शिक्षा विभाग के मार्गदर्शन का भी इंतजार रहेगा। परीक्षा भी हो गया, काउंसलिंग लगभग ग्यारह बारह और नौ दस जो वर्ग हैं उनके भी पूरे हो गए, और अब जो है इंतजार है प्राइमरी के काउंसलिंग होने का। लेकिन देखिए कि अभी तक सरकार के द्वारा, शिक्षा विभाग के द्वारा या फिर बीपीएससी के द्वारा ये साफ साफ नहीं कहा गया है, कहा जाए तो नोटिस की सूरत में अभी तक ये नहीं कहा गया है कि B.ED वालों के साथ क्या होगा। आज खबरें चली, खबरें चली ये कि B.ED वाले जो हैं उनको शामिल नहीं किया जाएगा भर्ती प्रक्रिया में, लेकिन ये सारे खबर जो हैं वो सूत्रों के आधार पर चल रहे हैं, मीन्स ऑफिशियल आधिकारिक घोषणा इसकी अभी तक नहीं की गई है। और जब भी इसके बारे में पूछिए तो आयोग का कहना होता है कि हम शिक्षा विभाग से मार्गदर्शन ले रहे हैं, क्योंकि शिक्षा विभाग को इस पर फैसला लेना है। और शिक्षा विभाग में पता करने पर यह कहा जा रहा है कि बीपीएससी इसको लेकर निर्णय लेगा, यानी कहा जाए तो गेंद जो है एक पाले से दूसरे पाले में किया जा रहा है। लेकिन अभी तक देखिए कि एक महीना हो गया, एक महीना से एक दिन ज्यादा हो गया, अभी तक जो है सरकार के द्वारा सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद कोई भी स्पष्टीकरण या अपनी राय जो है या आधिकारिक घोषणा के रूप में कुछ भी नहीं कहा गया। कहने का मतलब है कि आज तक B.ED के कैंडिडेट असमंजस में हैं। डीएलएड वाले और B.ED वालों का जो है सोशल मीडिया पर आरोप प्रत्यारोप भी चल रहा है इसको लेकर, लेकिन स्पष्ट अभी तक कर देना चाहिए। अगर देखा जाए, फैसले को देखा जाए तो जो कानून के जानकार हैं उनका साफ कहना है कि 11 तारीख का फैसला और उसके बाद फिर रिव्यू पिटीशन का फैसला और बीपीएससी के रेफरेंस में दिया गया सुप्रीम कोर्ट का फैसला, इससे साबित है कि सरकार जो है प्राइमरी विद्यालय में B.ED डिग्रीधारी को शिक्षक नहीं बना सकती है। एनसीटीई के जो गाइडलाइन है उस गाइडलाइन में जो ब्रिज कोर्स का जो व्यवस्था किया गया था उसे ही सुप्रीम कोर्ट ने खत्म कर दिया और साफ-साफ कह दिया कि अब जो है वो डीएलएड वाले ही प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षक बन सकते हैं और जजमेंट की इस कॉपी को हूबहू एनसीटीई के द्वारा अपने वेबसाइट पर डाल दिया गया। यानी कहने का मतलब था उनका डायरेक्ट कि सुप्रीम कोर्ट का ये जजमेंट है और हम इसे प्रकाशित कर रहे हैं, और इनडायरेक्टली जो है उसमें मतलब यही था कि एनसीटीई जो है सुप्रीम कोर्ट के इस गाइडलाइन का पालन करने जा रहा है। और देखा जाए तो आ, अगर अध्यादेश नहीं आता है या फिर सुप्रीम कोर्ट ही अपने फैसले को नहीं बदलता है तो इसके अलावा कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है कि प्राइमरी विद्यालयों में बीएड डिग्रीधारी को नौकरी दिया जा सके। लेकिन दुर्भाग्य ये है कि एक महीने से ज्यादा हो गया और बिहार सरकार के द्वारा या बिहार के संस्था के द्वारा, शिक्षा विभाग हो या बीपीएससी के द्वारा जो है वो अभी तक आधिकारिक जो इसको लेकर कोई भी घोषणा नहीं किया गया है। और आपको बता दें कि आज बीपीएससी ऑफिस में बैठक थी जिसमें बीपीएससी, शिक्षा विभाग और बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के अधिकारी जो हैं बैठकर चर्चा किए और ये चर्चा जो है बिहार में अगले शिक्षक बहाली को लेकर प्रमुख रूप से था। यानी कहा जाए तो जो डेढ़ लाख के आसपास बहाली की जो बातें चल रही हैं उसको लेकर था और अक्टूबर में जो है इसका नोटिफिकेशन जारी हो सकता है। ऐसे सोर्स बता रहे हैं खबर कि उसी को पर केंद्रित ये बैठक था, ज्यादा उसी पर ध्यान दिया गया। लेकिन इसमें भी एक ये स्पष्टीकरण नहीं आया कि बीएड वालों को लेकर क्या होगा। हालांकि जो सूत्र बता रहे हैं, सूत्रों के अनुसार बीएड वालों का रिजल्ट नहीं होगा और संभावना यह भी है कि उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी प्राइमरी के लिए नहीं कराया जाएगा, क्योंकि जिनको बहाली ही नहीं, नौकरी ही नहीं देना है, जिनको आ, सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार वो अयोग्य हो गए हैं, उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने से क्या फायदा है। डीएलएड वालों ही, डीएलएड वाले ही जो हैं वो प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षक बनने के योग्य हैं और उनका ही डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा, उनका ही रिजल्ट जारी होगा। लेकिन ये सारी खबरें जो हैं वो सूत्रों के आधार पर चल रही हैं, इसका कोई भी स्पष्ट दिशा निर्देश या आधिकारिक घोषणा अभी तक जारी नहीं किया गया है। तो कम से कम असमंजस की जो स्थिति बनी हुई है, अभी भी बीएड वाले कैंडिडेट्स जो हैं वो ये आस लगाए हुए हैं कि कहीं कोई बीच का रास्ता निकल जाए। देरी हो रही है तो उन्हें लग रहा है कि सरकार कोई ना कोई बीच का रास्ता निकाल रही होगी, इसी कारण वो घोषणा नहीं कर रही है। लेकिन जो सुनने में आ रहा है, जो खबरें आ रही है उसके मुताबिक सरकार जो है वो अगले बहाली में वर्ग छह से लेकर आठ तक सीट निकालने जा रही है, अच्छी खासी उसमें सीट हो सकती है और उसमें बीएड कैंडिडेट जो हैं वो योग्य होंगे, जो सीटेट या बीटेट किए होंगे वो उसके लिए योग्य होंगे। तो चलिए, ये तो अगली बहाली है, लेकिन कम से कम इस बहाली में जो इतने छात्र शामिल हुए पौने चार लाख के आसपास, उनको यह स्पष्ट कर देना चाहिए सरकार के द्वारा कि हाँ, आपका बहाली जो है सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद अब हम नहीं ले सकते हैं। यह स्पष्ट बात है और छात्र भी लगभग जान चुके हैं ये बात कि अब जो है आगे की राह मुश्किल है, हम लोगों का इस परीक्षा में चयन हो पाना मुश्किल है, लेकिन घोषणा एक हो जाना चाहिए। तो एक महीने से ज्यादा समय हो गया, काउंसलिंग का भी समय आ रहा है और अभी तक आधिकारिक रूप से कोई भी इसको लेकर बातें स्पष्ट नहीं हुई है। यही छात्रों में एक विषय बना हुआ है कि आखिर सरकार क्यों जो है ऐसा नहीं कर रही है, हमें खुल के नहीं बता रही है। तो आशा करेंगे कि बहुत जल्द जो है इस पर कोई ना कोई निर्णय हो जाएगा और बातें स्पष्ट हो जाएंगी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया लाइक शेयर करें, हमारे चैनल Thebihartop को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।